AdSense इनकम बढ़ाना है तो सबसे पहले हमें स्ट्रेटेजी को सही से इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजी होता है कि भाई AdSense account के अंदर जो लो CPC वाले एडवर्टाइजर्स हैं उन्हें हम प्रॉपरली ब्लॉक करें। लेकिन ये प्रोसेस जितना कहने में आसान है करने में उतना इजी है नहीं। अगर कुछ आप लोग मिस्टेक करोगे तो प्रॉपरली आपके वेबसाइट में एड्स ही नहीं दिखेगा, तब अर्निंग नहीं होगा। इसीलिए प्रोसेस को प्रॉपरली समझिए, जो मैं स्टेप बाय स्टेप प्रैक्टिकली आपको करके दिखाऊंगा वो करिए, तभी आपको सही से रिजल्ट मिल पाएगा। और AdSense revenue बूस्ट करने के लिए सिर्फ लो CPC Ads को ब्लॉक करना ही काफ़ी नहीं है, इसीलिए आपको सही से एड प्लेसमेंट करना पड़ेगा और आपका हिट मैप आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा और उसके अकॉर्डिंग आपको मैनुअल एड प्लेस करना पड़ेगा। और ये सब कैसे करते हैं, अगर आपने ये वाला वीडियो नहीं देखा सबसे पहले चेकआउट कर लीजिए, क्योंकि ये पहला स्टेप आप अगर इंप्लीमेंट कर लेंगे उसके बाद आपका काम होता है एड्स ब्लॉकिंग का, जो कि अभी हम करेंगे। अगर आपने ये वाला वीडियो देखा है तो बहुत अच्छा, अभी इसी वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। अगर नहीं देखा सबसे पहले वो देख के इंप्लीमेंट कर लीजिए, then आप ये वीडियो चेकआउट करिए, ठीक है। तभी हम लोग विदाउट वेस्टिंग टाइम स्क्रीन पे चलते हैं और लो CPC Ads नेटवर्क्स को ब्लॉक करते हैं। और कैसे करना है वो प्रैक्टिकली आपको बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिए। दोस्तों अभी हम लोग स्क्रीन पे हैं। मैंने आपको पिछले वीडियो में प्रूफ दिखाया था कि अभी के टाइम पे मेरा रेवेन्यू कितना अच्छा बन रहा है, वही उतना ही पेज व्यू में मुझे ज़्यादा CPC मिल रहा है, ज़्यादा CTR मिल रहा है। तो अभी सबसे पहले मैं अपने AdSense account में चलता हूँ। तो यहाँ पे मैं ओपन कर रहा हूँ अपना AdSense account, जैसे कि देख सकते हो। यहाँ पे अब मैं रिफ्रेश करूँगा और रिफ्रेश करने के बाद देखिए नाइन्टी, नाइन्टी थ्री का CPC था, लेकिन अभी थोड़ा डाउन हो गया है। और जो टू डेज रेवेन्यू है वो देख सकते हो और CPC आप लोग खुद देख सकते हो। और CTR आज थोड़ा डाउन है, हर दिन सेम रहेगा इसका कोई गारंटी नहीं है। कल थोड़ा पेज व्यू कम बना था, लेकिन स्टिल उतने में ही, मतलब 200 के करीब सात पेज व्यू बना था और उतने में ही टू डॉलर बन गया, ठीक है। और आज का तो आप लोग देख ही पा रहे हो CPC कितना अच्छा है और पेज व्यू तो आप देख ही सकते हो, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, प्रोसेस हमारा है कि हम लोग लो CPC Ads नेटवर्क को ब्लॉक करेंगे, एड नेटवर्क्स को ब्लॉक करेंगे। और उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें चलना पड़ेगा सबसे पहले अपने रिपोर्ट्स में। रिपोर्ट में क्लिक करिए। दोस्तों जो भी मैं बता रहा हूँ प्रॉपरली सुनिए, समझिए, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए कोशिश करिए। और उसके बाद सीधे यहाँ पे लास्ट थर्टी डेज पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप लोग लास्ट थर्टी डेज पे क्लिक कर दोगे, अभी आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको दिखेगा, देख सकते हो, स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे दिखेगा एड नेटवर्क्स, ठीक है। तो इस पे आपको क्लिक करना है।
जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो सबसे पहले आपको बता रहा है एस्टिमेटेड अर्निंग यहाँ पे जो गूगल एडवर्ड के थ्रू है वो 93% है, 93%। बाकी जितने सारे Ads Network यहाँ पे है उनको मिला के भी बहुत कम, मतलब देखो Google AdWord 93%, double click bid manager Europe उसका 4.1%, उसके बाद जितने सारे दिख रहे हैं ना वो मतलब 2.6, लेकिन जितने दिख रहे हैं उनका नंबर अब आप देखना, ठीक है। मैं स्क्रॉल करता हूँ, देखिए ये वाला गूगल एडवर्ड का सबसे ज़्यादा है और ये वाला, ये दोनों से हमारा ज़्यादा कमाई है। लेकिन उसको छोड़ के जितने भी सारे Ads नेटवर्क्स है तो आप देख सकते हो उनका हालत क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले ये वाला को क्या करते हैं, इन सबको देखिए एग्जैक्टली आप देखिए इंप्रेशन और आरपीएम, इसका गूगल एडवर्ड का है one point one point three six dollar, इसका है three point five nine dollar और इसका है one point seven nine dollar. लेकिन जितने भी Ads Network का आरपीएम ज़ीरो पॉइंट के बाद है वो Ads Network को हम लोग इजीली कॉपी कर लेते हैं, इजीली, ठीक है। आ, मैं क्या करूँगा, इन सबको कॉपी करूँगा, कहाँ पे, नोटपैड पे डालूंगा, ठीक है, एक एक करके। याद रखिए जिनका भी आरपीएम बहुत कम है उनको पिक करिए, बिंदास पिक करिए, ठीक है। मैं भी कर रहा हूँ ताकि हमें ज़्यादा अच्छे आर्ट्स अपने वेबसाइट पे दिखे, ठीक है। ये वाला लिया शायद हमने अभी, ये इसका भी कम है, तो सबको पिक करना है हमें, जिनका भी कम है उनको पिक करते हैं, जो भी ज़ीरो डॉलर समथिंग दिखा रहे हैं उनको पिक करेंगे। ये देखिए सबको लेते हैं एक एक करके। उसके बाद देखिए ये गूगल इनवाइट मीडिया, तो इसको छोड़ते हैं क्योंकि इसका आरपीएम तो बहुत अच्छा है और इसका भी आरपीएम बहुत अच्छा है। और देखिए 0.51 इसको रहने देते हैं, लेकिन जिनका भी बहुत कम है उनको लेते हैं। जैसे कि ये देखिए 0.50 इसको भी रहने देते हैं, लेकिन ये देखिए 0.26, तो इसको पिक कर लेते हैं ना। इसी तरह आपको बहुत मिनिमम जो है, देखिए 0.26 है यहाँ पे, लेकिन इम्प्रेशन इतना ज़्यादा आ रहा है, लेकिन क्लिक मतलब रेवेन्यू जीरो के बराबर, क्लिक्स भी नहीं हो रहा है। तो ऐसे Ads Network को अपने वेबसाइट पे दिखाने का क्या मतलब बनेगा, कुछ नहीं। उसके बाद आप देखिए क्लिक्स भी नहीं है ना, इन सब में क्लिक्स भी नहीं है, देख सकते हो। उसके बाद देखो जितने भी सारे लो, देखिए ये वाला 0.10, तो इनको पिक करना है आपको, ये सबको, ठीक है, ये सबको पिक करना है। और ये देखिए ये भी चलेगा, 50 सेंट से ऊपर है। तो इसी तरह आपको ढेर सारे, देखिए ये वाला देखिए, अरे भाई 0.02 का, तो इसको हमें क्यों दिखाना है अपने साइट पे बोलो। यहाँ पे 6 बार इंप्रेशन दिखा दिया लेकिन कुछ बना ही नहीं, एक बार क्लिक भी नहीं आया, तो इन सबको बिल्कुल नहीं दिखाना है अपने साइट पे। और ये भी देखिए इस तरह से थोड़ी ना चलेगा हमारा। तो इनको यहाँ पे डालते हैं और ये देखिए ये भी एक है 0.10। मुझे नहीं चाहिए भाई ऐसे Ads Network अपने साइट पे ऐड दिखाएगा भाई, इतना मेहनत करके आर्टिकल डाल रहे हैं लेकिन ये सब हमारा कचरा कर रहे हैं। तो इन सबको कॉपी करते हैं और इसको देखिए भाई 0.21, 0.14, तो इसको थोड़ा और बड़ा कर देते हैं और मज़ा आ जाएगा। देख सकते हैं 0 पॉइंट इसको लेते हैं, सबको लेते हैं और इसको भी लेते हैं। तो इसी तरह आप एक एक करके, एक एक करके सबको, सबको पिक कर लीजिए जितने भी हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे पिक कर रहा हूँ, अरे यार ठीक है। तो उसके बाद स्क्रॉल करिए नीचे, देखिए ये वाला देखिए 0.01 का। तो इस ऐसे क्यों चाहिए भाई इस तरह के Ads Network? तो इस तरह मैं कॉपी कर रहा हूँ और आप लोग भी आज इट इज़ इस तरह जाके अपना कॉपी करिए, कॉपी करिए, देन हम देखते हैं इनको क्या कर सकते हैं। क्योंकि देखिए हमें हमेशा CPC नहीं मिलता है, हमें आरपीएम और सीपीएम भी मिलता है और अभी के टाइम पे एडेक्स का ज़माना है, ठीक है। तो ये सारे Ads Network जब ऐड दिखाएंगे उनका इंप्रेशन पे भी हमें कुछ नहीं मिलेगा। तो इन जैसे को क्यों दिखाएं हम अपने वेबसाइट पे, बिल्कुल नहीं दिखाएंगे, ठीक है। तो इसको भी लेते हैं भाई, 15 बार इंप्रेशन दिखा दिया और देख सकते हो इंप्रेशन आरपीएम 0.01 का क्यों चाहिए भाई इतना, भाई इतना पैसा तो मैं संभाल नहीं पाऊँगा, मत दो आप लोग हमें। ये देखिए 0.08 का, इन सबको मैं हटाऊंगा ही हटाऊंगा, ठीक है। देन इसको शिफ्ट मीडिया, अरे यार कितने सारे हैं, मतलब अब तो भाई ना के बराबर, अब तो जितने सारे हैं देखिए ये वाला, इन सबको पक-, पकड़ो, ठीक है। इसको लेते हैं यूएसडी, इसको छोड़ते हैं, एक बार दिखाया है उसको थोड़ा मौका देते हैं। लेकिन आप खुद देखो यहाँ पे 30 इंप्रेशन आया है और 0.01 का, क्यों चाहिए भाई ऐसा Ads Network, ठीक है। यहाँ पे हमने कलेक्ट कर लिया जो कि भाई बहुत ही बहुत ख़राब रिजल्ट हमें दे रहे हैं, ठीक है। उसके बाद इसको बस ऐसे ही रखना, रहने दीजिए। हमें मिल गया इतने सारे Ads Network जो कि हमारे वेबसाइट पे अपीयर तो कर रहे हैं लेकिन कुछ भी उनका रेस्पॉन्स नहीं है, तो इनको दिखाने का कोई भी मतलब नहीं है, ठीक है। और ये डेटा आपको आ-, एक दिन में नहीं मिल जाएगा, टाइम लगेगा, क्योंकि ये लास्ट 30 डेज़ का डेटा है। अगर आप पूरा ओवरऑल का डेटा देखना चाहोगे तो वो डाल देना, तो आपको दिख जाएगा कौन से कौन से Ads Network से अपीयर हो रहा है और कैसा रिजल्ट मिल रहा है। अब हम क्या करेंगे, अब चलेंगे यहाँ पे, अ, ब्रांड सेफ्टी में और उसके बाद कंटेंट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद ब्लॉकिंग कंट्रोल पे जाएंगे, ठीक है। मैं आपको दिखा दिया वो कैसे करना है। और अभी आपको मिलेगा एडवर्टाइज़र यूआरएल और एडवर्टाइजर यूआरएल के पहले हम लोग यहाँ पे जाएंगे Ads Networks पे, ठीक है। यहाँ पे आपको मिलेंगे ढेर सारे Ads Networks, यहाँ पे ऑल साइट्स के लिए है, ठीक है, Ads Networks। Then यहाँ पे देखिए मैंने एक को ब्लॉक कर रखा है, एक को, इसी में मतलब इंडिया में बहुत ज़्यादा इंप्रेशंस आ रहे हैं, लेकिन ना ही क्लिक ना ही मुझे इससे कोई बेनिफिट, तो मैंने इसको ऑफ करने का सोचा। तो सबसे पहले मैंने इसको, इसको ऑफ किया था, ठीक है। बाकी मैं अभी आपके सामने कर रहा हूँ, ठीक है। अभी देखिए कितने सारे Ads Network है भाई, थ्री मतलब थर्टी टू थाउजेंड है, तो उनमें से मैंने एक ब्लॉक कर दिया और अभी जितने सारे हैं इन सबको पिक करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको सर्च करना है वो Ads Network का नाम, सर्च। उसके बाद आएगा ये देखिए अलाउ है, इसको अभी आपको ब्लॉक, ठीक है। थोड़ा टाइम लेगा, इंस्टेंटली नहीं हो जाएगा, थोड़ा टाइम देखिए ले रहा है, ठीक है, अभी कर रहा हूँ। तो उसके बाद डीबीएम इंडिया ये गया, उसके बाद इसको सर्च करेंगे, सर्च, देखिए डीबीएम इंडिया ये आ गया। तो इसको अभी क्या करते हैं, ऑफ कर देते हैं, और उसका रिलेटेड भी आ रहा है, चाहो तो उसको भी ऑफ कर सकते हो, ठीक है, ताकि उनका भी ऐड ना दिखे, क्योंकि अगर प्राइमरी का भी ऐड मतलब दिख के भी कोई फ़ायदा नहीं, तो इन सबको क्या दिखाना है, ठीक है। स्टिल रहने दो, अपना डेटा को एनालाइज करो, अगर आपको दिख रहा है इनमें से अच्छा रिजल्ट तो इनको क्या ऑफ करना, ठीक है। इसी तरह आप एक एक करके अपना एक, इसको तो मैंने ऑलरेडी कर रखा है, इसी तरह आप एक एक करके सबका यहाँ पे सर्च करोगे, सर्च, देन उसको ब्लॉक करोगे, ठीक है। मैं आपके सामने कर रहा हूँ। इसी तरह आप एक एक करके सारे के लिए जितने सारे आपको कम इम्प्रेशन मतलब कम आरपीएम दे रहे हैं सबको आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा भाई, क्रॉस करो, यहाँ पे पेस्ट करो और सर्च करो और उनको ब्लॉक करो, ठीक है। ये पहला मेथड गया, लेकिन यही सिर्फ ओनली नहीं है, आपको इस तरह सब कुछ करना है। देन इसके बाद और भी कुछ मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। और अभी स्क्रॉल करेंगे, अभी बैक जाएंगे, सीधे बैक चलते हैं, ठीक है। तो अभी देखो हमने यहाँ पे Ads Network पे जाके हम लोगों ने क्या किया, ऐड को ऑफ कर दिया। ये तो था एक सेगमेंट, हमने Ads Network वाइज ऑफ किया। उसके बाद आएगा यहाँ पे जनरल कैटेगरीज, इस पे क्लिक करोगे मैनेज जनरल कैटेगरीज, तो आपको यहाँ पे दिखेगा आपके वेबसाइट का जो रेवेन्यू बन रहा है वो कौन से कौन से सेगमेंट पे बन रहा है, कौन से कौन से कैटेगरी पे बन रहा है। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे पहला कैटेगरी पे मुझे इंप्रेशन आ रहा है 8.7% का और रेवेन्यू 5.7% का रेवेन्यू इसी कैटेगरी से मेरे को बन रहा है। तो ये कैटेगरी वाइज भी आप ऑफ कर सकते हो, लेकिन कैटेगरी वाइज ऑफ करना ना थोड़ा मतलब हैवी डिसीजन होता है, क्योंकि हो सकता है वही कैटेगरी से आपको बाद में अच्छा रिजल्ट मिल जाए, कोई अच्छा Ads Network हो जिसके इस कैटेगरी में बहुत ज़्यादा पे कर दे। इसीलिए कैटेगरी वाइज ब्लॉक करना थोड़ा डिफिकल्ट है। और अभी देखोगे आर्ट एंड एंटरटेनमेंट जो कि सबसे कम CPC होता है उसमें ज़्यादा अर्निंग है। अगर आप ऐसे ऐसे जिसमें आपको ज़्यादा अर्निंग हो रहा है वो कैटेगरी को ब्लॉक कर देते हो तो समझ सकते हो भाई 20% का रेवेन्यू आपके साइट पे डाउन हो जाएगा। देखो आपके साइट पे जितने भी सारे ट्रैफिक है वो जहाँ पे आ रहे, मतलब आपके वेबसाइट पे आ रहे हैं, तो वो ये देखेंगे उनको रिलेटेड जो अच्छा लगेगा, यानी कि आपका साइट अगर एंटरटेनमेंट पे है और ये जो ट्रैफिक अगर एंटरटेनमेंट पे आ रहे हैं तो उनको अगर एंटरटेनमेंट पे रिलेटेड कंटेंट अच्छा लगता है, आर्ट्स अच्छा लगता है, तो उस पर वो क्लिक करेंगे। अगर आप लोग ज़्यादा CPC के उम्मीद पे ये आर्ट एंड एंटरटेनमेंट को ब्लॉक कर दोगे तो ये 25% का रेवेन्यू ख़त्म, ठीक है। और यहाँ पे अगर ऑल कैटेगरी के कैटेगरी वाइज आप ऑफ करना चाहते हो जो ओनली 0% पे है, जैसे कि देखिए यहाँ पे 0.2, 0.3 और यहाँ पे देखोगे 1%, जो है उनको हम 1% वाइज को छोड़ देंगे, ओनली 0% को हम लोग ब्लॉक कर सकते हैं। ये देखिए ये जैसे कि है इसको हम ऑफ करेंगे, ठीक है, ये वाला को, और प्रीव्यू आर्ट पे क्लिक करने के बाद आपको इसका प्रीव्यू वगैरह दिखेगा, देख सकते हो प्रीव्यू यहाँ पे दिखेगा, गॉट it, ठीक है, उसका प्रीव्यू दिखेगा। और स्टिल आप डिसीजन लेना कि आप इसको ऑफ करना चाहते हो या फिर ऑन रखना चाहते हो। We could not find any matching ad results, तो छोड़िए अभी ऐड इसके लिए अवेलेबल नहीं है तो छोड़ते हैं, ठीक है। तो इस तरह मैं आपको रेकमेंड करूंगा, अगर आप कैटेगरी वाइज ब्लॉक करना चाहते हो तो 0% में जो रेवेन्यू बन रहा है उनको ब्लॉक कर दो, तब चलेगा, ठीक है। लेकिन जो प्रोसेस हमने सबसे पहले इम्प्लीमेंट किया, जो एड नेटवर्क्स को ब्लॉक किया according our report last 30 days का कि कौन सा Ads Network दिखा है, किसमें हमें अर्निंग हुआ है, किसमें नहीं हुआ है, वो सब डेटा देख के आप Ads Network पिक करो और सबको ब्लॉक मार दो, ठीक है। लेकिन ये आपका फाइनल नहीं है, ठीक है, मैं बता रहा हूँ ये आपको करना है, लेकिन ऐसा भी हो सकता है ये सब करने के बाद आपका रेवेन्यू पे डाउन भी दिख सकता है और हाई भी दिख सकता है, ठीक है। देखो अगर हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं क्या, और एक और एक टिप्स दूंगा आपको मैं, वो आगे रहेगा। अभी देखिए इस तरह से आपको ब्लॉक करना है अगर आप चाहते हो कैटेगरी वाइज ओनली 0% अर्निंग जो भी हो रहा है उनको आप ब्लॉक कर सकते हो, ठीक है। अभी मैं नहीं कर रहा हूँ लेकिन आप ये कर सकते हो।
अगर करना है सिंपली यहाँ पे बटन पे क्लिक करोगे तो ये ब्लॉक हो जाएगा, क्योंकि ये जो कैटेगरी है हमारा ब्लॉक इस कैटेगरी में है ही नहीं, दैट्स वाई ब्लॉक कर देंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो भी जीरो परसेंट रेवेन्यू ही बन रहा है और ये two percent, zero point two percent जो कि मेरा ब्यूटी एंड पर्सनल केयर है ही नहीं वेबसाइट, तो इसको ऑन में रखूँगा क्यों, ये मैं आसानी से बंद भी कर सकता हूँ, क्योंकि इंप्रेशंस तो आ रहे हैं लेकिन इसमें रिलेवेंट ट्रैफिक नहीं होगा तो क्लिक नहीं आएगा इतना जल्दी, इसलिए यहाँ पे बहुत कम है। और यहाँ पे देखो नंबर ऑफ ब्लॉक्ड सब कैटेगरी, तो देखिए ये सब कुछ है। अगर आप ब्लॉक करोगे तो सब कैटेगरी भी ब्लॉक हो जाएंगे बोल रहा है, लेकिन स्टिल रेवेन्यू इसमें कम है तो कर सकते हैं, ठीक है। 0.3, 0.2 तो समझ सकते हो, इनको हम ब्लॉक कर सकते हैं। ये था कैटेगरी वाइज ब्लॉक, लेकिन सिर्फ यही नहीं, अभी और थोड़ा देखते हैं डिटेल में। अभी देखिए यहाँ पे सेंसिटिव कैटेगरी, इस पे कुछ नहीं करेंगे। हमने क्या किया, जनरल कैटेगरीज पे काम किया और Ads Networks पे काम किया। अभी हमें एडवर्टाइजर यूआरएल्स, ठीक है, यहाँ पे आप लोग पर्टिकुलर एडवर्टाइजर का यूआरएल सर्च करके डाल सकते हो। और यहाँ पे जो मैं टिप्स के बारे में बोल रहा था दोस्तों, जब भी हम लोग अपना, कभी भी आपने देखा होगा जो मैक्सिमम एड्स आते हैं फेसबुक का आता है भाई, रियली उसमें बहुत कम CPC होता है फेसबुक का, अमेजन का, अमेजन डॉट इन का, ठीक है, मोस्टली अमेजन डॉट इन का और फेसबुक डॉट कॉम का, ये दोनों वर्ड हर जगह दिखता है, हर एक वेबसाइट पे दिखता है बिगिनिंग स्टेज में, ठीक है। तो अगर आप चाहो तो फेसबुक का ऐड को ब्लॉक करके देख लो, क्योंकि वो ज़्यादा इंप्रेशन देता है लेकिन CPC बहुत कम है और फेसबुक ऐड पे ना बहुत कम लोग क्लिक करते हैं। तो समझ सकते हो आप लोग यहाँ पे यूआरएल वाइज, मतलब अगर आप चाहोगे फेसबुक, मैं करके दिखाता हूँ, फेसबुक डॉट कॉम सर्च किया, अभी देखिए फेसबुक डॉट कॉम का यूआरएल आ गया। मैं यहाँ पे इसको सीधे ब्लॉक कर दूंगा क्योंकि भाई रियली मुझे इसको नहीं दिखाना है, क्योंकि ये एक ऐसा Ads Network है, मतलब ये चलाता है अपना ऐड गूगल पे और ट्रस्ट मी ये बहुत ही कम CPC देता है। ऐसे अमेजन डॉट इन को भी आप कर सकते हो, वो भी बहुत कम CPC में ऐड चलाते हैं और बहुत आपको घाटा होता है भाई। ऐड तो दिखेगा, लोग क्लिक करेंगे लेकिन कोई बेनिफिट होने वाला नहीं है, ठीक है। उसके बाद इसको आप बैक कर सकते हो। यही तीन मेथड जिससे हम लोग क्या करेंगे, आसानी से कोई low CPC Ads Network को ब्लॉक कर देंगे अपने साइट से। लेकिन यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, आप अभी कर दोगे कल से आपको अर्निंग दिखेगा अच्छा, इसका कोई गारंटी नहीं दे सकता। इनफैक्ट मैं भी नहीं दे सकता, क्योंकि मैं अभी अच्छा कर रहा हूँ क्योंकि मैंने हर एक चीज़ को प्रॉपरली इम्प्लीमेंट किया, एड प्लेसमेंट सही किया, अपना वेबसाइट का स्ट्रक्चर को सही से बनाया और स्पीड के पीछे नहीं भागा।
बहुत सारे लोगों को भाई स्पीड 90 100 करना है। अगर आप एडसेंस यूज़ कर रहे हो तो उस कंडीशन में स्पीड 90 आउट ऑफ 90 या फिर 100 आउट ऑफ 100 होना नहीं चाहिए, ठीक है। तो उस कंडीशन में आप लोग थोड़ा सा स्पीड देखो ताकि यूज़र उसे प्रॉपरली एक्सेस कर पाए, क्योंकि ऐड प्रॉपरली लोड होगा तभी आपका रेवेन्यू बनेगा, ठीक है। ये बात को हमेशा याद रखो। उसके साथ Ads Placement प्रॉपरली करो, हिट मैप प्रॉपरली सबमिट करो, मतलब हिट मैप से डेटा प्रॉपरली एनालिसिस करो और मैनुअल कोड भी यूज़ करो। देन ऑडियंस आएगा तो कन्वर्ट होगा। और एडसेंस से काफ़ी अच्छा है affiliate marketing and refer and earn, इससे आप बहुत ज़्यादा कमाई कर सकते हो। इनफैक्ट हर एक नीच पे हो सकता है, लेकिन आप लोग उसमें ध्यान ही नहीं देते हो। भाई एक यूज़र आएगा, अगर वो आपको कुछ पे करके चला जाएगा, मतलब पे मीन्स कि वो तो खुद नहीं देगा ना, Affiliate marketing या फिर रिफर हो जाता है तो हर एक ऑडियंस, हर एक यूजर से आप कुछ ना कुछ कमाई कर लोगे। वो कैसा होगा समझ सकते हो ना। इनफैक्ट अभी के टाइम पे तो मेरा पर्सनल एंड सजेशन है कि भाई इनफैक्ट अभी के टाइम पे मैं भी बहुत ज़्यादा अफिलिएट और रेफर एंड अर्न को यूज़ करने लगा हूँ, क्योंकि ट्रस्ट मी बहुत अमेजिंग रिजल्ट है और आप लोगों को मतलब एडसेंस को भुला ही देगा, क्योंकि इतना अच्छा कमाई हो जाता है कम ट्रैफिक में। जो भी यूज़र आएंगे मैक्सिमम यूज़र कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। इसी तरह दोस्तों आप लोग ये सब कर सकते हो। अगर आपको कुछ डाउट रहा तो डेफिनेटली कमेंट करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा मैं एक वीडियो को लाइक करें, क्योंकि ऐसे ही आपको धमाकेदार वीडियो देता रहूँगा और उसके लिए ज़्यादा कुछ नहीं है भाई, सिंपली ये ब्लैक बटन को आपको दबाना है, उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करके यहाँ पे ऑल पे दबाना है, मेरे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाएगा। आ, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो के साथ। अगर आपने ये वाला वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले देख लीजिएगा। तो धन्यवाद एंड लेट्स ग्रो टुगेदर।